नमस्कार दोस्तो मैं है उशाल मलीक और इस वीडियो मैं आपसे बात करने वाला हूँ Axis Bank के MyZone Credit Card के बारे में दोस्तो अगर आपके बास पहले से यह credit card है तो मैं आपको बताऊँगा इसके अंदर क्या के benefits है जिनका आप प्योग कर सकते हैं अगर आप प्योग नहीं कर रहे हैं दोस्तो और अगर आप इस credit card के लिए अप्लाइ करना चाहते हैं तो भी आपको इस वीडियो को देखना चाहिए और उसकी किती ही limit तक मिल सकती है और दोस्तो तीसरे number पर मैं इसके fee और charges के बारे में बात करता हूँ दोस्तो सबसे पहले start करते हैं इसके benefits से दोस्तो इसके अंदर मैं आपको 5 benefits share करने वाला हूँ दोस्तो 5 benefit में पहला benefit जो है वो यह है कि इसके अंदर आपको 200 रुपिय या 200 के multiple में जितना भी spend करते हैं उस पर आपको 4 reward point मिलते हैं और दोस्तो 5 reward point जो है वो एक रुपिय के बराबर होता है दोस्तों मैं आपको बतायता हूं इसके अंदर जो सबसे best redemption method होता है जो आपके reward points को redeem करने का method होता है जो आपको cashback है वो 0.4 percentage का है जबकि जो Amazon का ICI वाला credit card है और जो flip card का जो access वाला credit card है उसके अंदर minimum आपको 1% जो cashback है वो मिलता है तो दोस्तों इसका cashback जो है उन card से थोड़ा कम है दोस्तों दूसर benefit जो इस card के अंदर आपको देखने के लिए मिलता है वो है movie tickets पर अगर पेटियम movies के थू हर महीने movie ticket book करते है तो यह card आपके लिए हो सकता है दोस्तों इसके अंदर आपको 25% तक का cashback मिलता है movie tickets पर और maximum cashback जो हर महीने 100 रुपिय है यानि आप हर महीने 100 रुपिय से cashback ले सकते है अगर आप 400 रुपिय का कोई भी movie ticket book कर रहे है उस पर आपको 100 रुपिय का cashback तो आपके Amazon credit card के अंदर मिलेगा मिलेगा और पेटियम पर 50% cashback चल रहा है तो 200 रुपिय का cashback मिल जाएगा आपक इस offer को apply कर सकते है तीसरा benefit जो इस card के अंदर आपको मिलता है वो यह है कि अगर आप हर quarter 30,000 रुपिय minimum spend करते है तो आपको 1000 reward points मिलते है और दोस्तों 1000 reward points का मतलब है कि minimum 200 रुपिय का cashback जो है वो आपको मिल जाता है दोस्तों यह बाकी card में किसी में मिल जाता है इस तरीके को वो दिरे-दरे कम होता जा रहा है दोस्तों तीसरा और चोथा जो benefit है वो सभी credit card में mostly आपको मिलते है तो आपको मैं फिर भी बता देता हूं जो चोथा benefit इसके अंदर आपको मिलता है वो यह है कि आप अगर airport पर जाते है तो आपको complimentary launch access मिलती है जो कि mostly credit card पर मिलते है आपक किसी benefit का इस्तेवाल नहीं कर रहे है तो आप इस video को देखने के बाद उनका benefit का इस्तेवाल कर सकते हैं दोस्तों अब मैं आपसे बात करता हूं इसके अंदर आप किस तरीके से eligible हो सकते हैं दोस्तों जो mostly credit card होते है वो सिर्फ Indians के लिए रहते है और जो NRIE वगरा होते है उन अगर आपको कितने चार्जिस लग सकते हैं दोस्तों सबस्वाले में आपको बदाएता हूं आप जब भी इस card को apply करते है तो इसकी जो जो इनिक फी आपको लगती है वो है 500 रुपिये प्लस घेश और अगर आप पहले 45 दिन के अंदर तक 5000 रुपिये तक काई स्वेयन कर देते हैं तो आपके जो 500 रुपिये ये refund हो जाते हैं जो लेकिन जो GST लगता है 90 रुपे का वो refund नहीं होता है दोस्तों उसकी साथ-साथ आप अगर हर साल आपको इसके लिए पे करना पड़े लेकि इसके बाद अब मैं बात कर लेता हूं कि इसके अंदर आपको कितना interest पे करना होता होता है अगर आप इसका जो ق्रीट गार्ड का बील है वो टाइम पे पे नहीं करते तो आपको इसका हर मन्त 3.25% के rate से interest पे करना पड़ेगा करने के परी आपको cash देना पड़ता आपको credit card है उसे परập تع सुख करते हूं उसका टाइम पर फिल पेमें टो 근데 असरी में कर देंगे और आपको इस करें कुछना रहाए